Hello my dear students, today we are going to discuss the World in a Wall, which is the first chapter of class 8 Skylark book. Okay, तो इस, इस चैप्टर को शुरू करने से पहले हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग इमेज देखते हैं। आप देखिए यहाँ पर एक स्कॉर्पियन है जो अपने बहुत सारे टाइनी बेबीज़ को अपने बैक पर कैरी करके कहीं लेके जा रही है। तो आज हम यही इंटरेस्टिंग स्टोरी पढ़ेंगे एंड समझेंगे कि क्या हुआ होगा। ओके, तो मैं आपको पहले थोड़ा सा समरी बता देती हूँ। What happens in this chapter is that, uh, यहाँ पर राइटर जो होते हैं उन्हें बहुत, uh, शौक होता है कि वो एंटिक चीज़ों को कलेक्ट करे एंड एनिमल्स को, इंसेक्ट को कलेक्ट करे। तो वो एक बार इस स्कॉर्पियन को देखते हैं और वो उसी समय डिसाइड कर लेते हैं कि इसे मैं कैरी करके अपने घर ले जाऊँगा। तो वो Matchbox में से जैसे तैसे मूव कर लेते हैं और उसे अपने घर लेके जाते हैं और उसके बाद उसे, uh, किसी काम के वजह से वो मेंटल पीस पर रख देते हैं। What is mantel piece? जो, अ, घर का जो जहाँ पर आग वगैरह जलती है उसके ऊपर जो जगह रहता है उसे मेंटल पीस बोलते हैं। बिकॉज उनको खाना खाना होता है तो वो वहाँ पर रख देते हैं और वो कम्प्लीटली भूल जाते हैं। एंड घर के जो बाकी फैमिली मेम्बर्स हैं उनको तो पता नहीं होता है कि इस Matchbox में क्या है, तो वो किसी यूज़ के लिए इस Matchbox को खोलते हैं। खोलते ही ये जो, अ, अ, स्कॉर्पियन है और ये जो टाइनी बेबीज़ है ये पूरे घर में फैल जाते हैं और पूरा कन्फ्यूज़न एंड केओस पूरा क्रिएट हो जाता है। तो इसी इंसिडेंट के चलते काफ़ी सारे फनी इंसिडेंट्स भी होते हैं, थोड़ा सा कन्फ्यूज़न भी होता है, थोड़ा सा गुस्सा भी होता है। तो आज हम इस इंटरेस्टिंग स्टोरी को शुरू करेंगे। So be with me to the last of the video and welcome back everyone. मैं हूं Aarti Sharma and you are watching Study Table. अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है and if you are a newcomer to my channel then please hit the bell icon button and subscribe my channel. Please subscribe, share and like. And तो चलिए स्टोरी को भी शुरू करने से पहले हम इनके राइटर के बारे में थोड़ा सा समझ लेते हैं। तो देखिए इस चैप्टर को लिखा है Gerald Durrell ने, जो कि 1925 में इनका बर्थ टाइम है एंड 1995 इनका डेथ ईयर है। ये एक नेचुरलिस्ट थे, इन्हें नेचर बहुत अच्छा लगता था। एक ऑथर थे, कंजर्वेशनिस्ट थे। कंजर्वेशनिस्ट क्या होता है? प्रोटेक्टिव, जो प्रोटेक्ट करके रखता है चीज़ों को एंड, uh, लाइक किसी भी चीज़ को प्रोटेक्ट करना। जैसे कितने लोग होते हैं वन संरक्षक होते हैं, जैसे फॉरेस्ट वगैरह को प्रोटेक्ट करते हैं। तो ये एक टेलीविज़न प्रेजेंटर भी थे। इन्हों, इनकी जो फर्स्ट बुक थी उसका नाम था द ओवरलोडेड आर्क एंड ये 1953 में पब्लिश हुई थी। And, uh, you will be surprise to know that इन्होंने 33 बुक्स लिखी थी, जिसमें से कि बेस्ट सेलिंग जो बुक है उसका नाम ये सारा है। Okay, the Buffed Beagles, a zoo in my luggage, catch me a colobus and the stationary ark. तो ये सारे लिखे हुए इनके, उम, बुक्स हैं and, uh, he is very much liked by the childrens and specially मुझे भी इनकी स्टोरी बहुत अच्छी लगी।
तो देखिए सबकी एक पर्सनल हैबिट होती है दैट किसी को पेट रखना पसंद है, किसी को राइटिंग करना पसंद है, किसी को टेलीविज़न देखना पसंद है, सबकी एक यूनिक हैबिट होती है। तो यहाँ पर बोला जा रहा है that do you have pets, क्या आपके पास भी पेट्स है? और या आप याद करके बताइए क्या कोई ऐसा इंसिडेंट हुआ था जिसके चलते आ, कोई एनिमल और इंसेक्ट जो है वो कॉज बना था पूरे फैमिली में, या फिर लोग बहुत अफेक्ट हुए हो उस ग्रेट कन्फ्यूज़न के चलते। You know अचानक से एक पेट आपका है लेकिन दूसरे लोग उसके चलते कंफर्टेबल नहीं है। Share your experience with the class. तो आपको ये एक्सपीरियंस क्लास के साथ शेयर करना है। Okay Okay, let me tell you one more thing that I am not going to read the whole story because it will consume too much time and I uh, really value everyone's time. मुझे पता है दैट हर एक स्टूडेंट के टाइम uh, का कितना वैल्यू होता है and you come to the YouTube video so that you can in the short time you can get the perfect information. तो आप मेरे साथ इस वीडियो में बने रहिए, आपको यहाँ पर perfect information in the less time मिलेगा। तो देखिए ये स्टोरी जैसे ही शुरू होती है उसमें नरेटर बोलते हैं कि एक बार की बात है, आ, मैंने एक फीमेल स्कॉर्पियन देखा वॉल पर और जब मैंने उसको पहली बार देखा तो मुझे ऐसा लगा कि ये एक पेल फॉन फर कोट पहने हुए हैं। ओके, वियरिंग पेल फॉन क्या होता है, ब्राइट डार्क ब्राउन कलर। तो ये जो uh, ऐसे जिस इमेज को देखने से ऐसा लग रहा है जैसे ब्राउन कलर का इसने कोई गारमेंट पहना हुआ है, लेकिन जब वो इसको क्लोजली इंस्पेक्ट करते हैं और अच्छे से देखते हैं तब इनको समझ में आता है कि ये जो गारमेंट इनको दिख रहा है स्ट्रेंज गारमेंट, एक्चुअली इसमें बहुत सारे टाइनी बेबीज़ है जो कि अपने मदर के बैक पर चिपके हुए हैं। इट मीन्स उनको उसको पकड़ के रखे हैं। And writer was saying that I was enraptured by this family. Writer बोलते हैं कि मैं इस फैमिली को देख के काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव हो गया था। इनरैप्चर्ड मीन्स अट्रैक्टिव हो जाना। And I made up my mind, और उन्होंने ये डिसाइड कर लिया था कि वो इसे अपने घर पर स्मगल करेंगे। What is smuggle? आपने मूवीज़ वगैरह में सुना होगा स्मगलिंग, इट मीन्स इलीगली या फिर किसी के परमिशन के बिना आप जब एक जगह से दूसरी जगह किसी चीज़ को कैरी करो then it is called smuggling. तो इन्होंने डिसाइड कर लिया था कि ये इसे स्मगल करेंगे एंड इसे अपने बेडरूम में रखेंगे स्पेशली बिकॉज वो देखना चाहते थे कि ये कैसे बड़ा होगा, कैसे ग्रो करेगा ये टाइनी बेबीज़, तो उनको खुशी मिलती है ये सब करके। तो इन्होंने यही डिसाइड कर लिया। Now the writer says that बहुत ही केयर के साथ उन्होंने ये जो मदर है एंड फैमिली है इसको एक मैच बॉक्स में डाल दिया। मैनोवर्ड मीन्स क्या होता है, मूव करना। ओके, तो इन्होंने मूव किया और मूव करके उसे मैच बॉक्स में डाल लिया। मैच बॉक्स मीन्स माचिस का डब्बा। ओके, उसमें डाल लिया एंड जल्दी से अपने घर की तरफ निकल पड़े।
And he was saying that ये मेरे लिए अनफॉर्चुनेट मोमेंट था कि जैसे ही वो घर गया तो जैसे ही वो डोर में एंटर करते हैं वैसे ही वो देखते हैं कि ये तो टाइम खाना खाने का था, लंच टाइम था। तो इसीलिए वो क्या किए, इस Matchbox को एक मेंटल पीस पर रख दिए। व्हाट इज़ मेंटल पीस, मैंने आपको पहले भी बताया, जो बड़े-बड़े घर वगैरह में जो चिमनी वगैरह जो जलती है, जहाँ पर आग लगा के घर को गर्म रखा जाता है साइड में, उस कॉर्नर के ऊपर का जो एरिया रहता है उसे मेंटल पीस बोलते हैं। तो ये मेंटल पीस पर उसको रख दिए जो कि ड्राइंग रूम में था। और वो क्यों रखे, बिकॉज जिससे कि इन सारे स्कॉर्पियंस को बहुत सारा एयर मिले एंड आफ्टर दैट वो फैमिली की तरफ बढ़ गए डाइनिंग रूम को ज्वाइन करने के लिए। डॉडलिंग मीन्स होता है वेस्टिंग टाइम। तो ये बोलते हैं कि खाने के ऊपर टाइम वेस्ट करने के बाद आ, मैंने रॉगर को भी खिलाया। Who is Roger? Roger is the name of the pet dog and उसे मैंने सरप्टिशियसली खिलाया। इट मीन्स दैट सीक्रेटली, किसी को ना पता चलते हुए टेबल के नीचे उसको धीरे धीरे वो खाना भी खिला रहे थे एंड वो सुन रहे थे फैमिली किसी टॉपिक के ऊपर क्या आर्ग्यूमेंट कर रही है। और ये सब के दौरान वो कम्प्लीटली अपने जो न्यू कैप्चर्स था, उनका जो एक्साइटिंग न्यू कैप्चर्स था, इस चीज़ को वो पूरी तरीके से भूल जाते हैं। एंड लास्ट में लैरी, जिसका कि खाना फिनिश हो चुका होता है, वो जाता है एंड uh, जाकर वो Matchbox ले आता है। And on the other side writer writer was saying that oblivious of my impending doom, I watched him interestingly uh, as still talking glibly he opened the matchbox. तो writer is saying that uh, oblivious means unclear, unaware. तो उन्हें पता ही नहीं था कि उनका अब एक <laughs> अच्छा खासा डूम आने वाला है। डूम मीन्स क्या होता है, आपका सबसे बर्बादी वाला दिन। तो इस बात का उन्हें समझ ही में नहीं आ रहा था कि अब नेक्स्ट अब क्या डूम आने वाला है। और वो इंटरेस्टिंगली देख रहे थे, वो Matchbox लेके आ रहा है and writer was observing it. The narrator next dictates that उस दिन उन्हें पता चला कि ये जो फीमेल स्कॉर्पियन थी ये किसी भी तरीके से हार्मफुल नहीं थी, हाँ, लेकिन वो बहुत ज़्यादा एजिटेटेड थी। एजिटेटेड मीन्स क्या होता है, लिटिल बिट एनॉयड, गुस्से में आ जाना एंड चिड़चिड़ी हो जाना and a trifle annoyed at being shut up. क्यों वो ऐसा कर रही थी? बिकॉज उसको Matchbox में बंद कर दिया गया था, वो भी काफ़ी लंबे टाइम तक। एंड uh, इसीलिए वो इस वो जो उनको अपॉर्चुनिटी मिला था उस स्कॉर्पियन को uh, कि वो उससे बाहर निकल पाए, तो वो तुरंत ही इस अपॉर्चुनिटी को बिल्कुल भी स्केप नहीं करना चाहती थी, इसीलिए उस Matchbox से बहुत जल्दी से बाहर निकली। She hoisted herself out of the box with great rapidity. तो ये जो जो बिच्छू था, फीमेल बिच्छू, ये इस बॉक्स से, हॉस्टेड मीन्स होता है पुश आउट करना, खुद को धक्का देकर बहुत जल्दी से बाहर निकली। And her baby is clinging on desperately and scuttle on the back of Larry's hand.
एंड जो छोटे छोटे बेबीज़ थे वो बहुत ज़्यादा डेस्परेट होकर, अ, लैरी के हाथ पर इधर उधर स्कटल होने लगा। What is scuttle? Scuttle means, uh, hurried here and there. तो वो बहुत जल्दी जल्दी इधर उधर उसके हाथ पर पीछे चलने लगे। They are not quite certain what to do next. तो ये पता ही नहीं था कि अब नेक्स्ट क्या पॉज लिया जाए। She paused, her sting curved and ready. तो देखिए स्कॉर्पियन के लिए भी ये बहुत ही ज़्यादा वियर्ड है, किसी एनिमल को, किसी इंसेक्ट को अगर हम लोग ऐसे बंद करें तो वो भी घबरा जाते हैं। तो ये बता रहे हैं कि ये जो फीमेल स्कॉर्पियन थी ये दो मिनट के लिए रुकी एंड उसके बाद अपने स्टिंग को, उनका जो डंक है उसे कर्व की एंड रेडी हो गई थी चलने के लिए। एंड लैरी ने जैसे ही फील किया कि उसके, अ, हाथ के आसपास कुछ क्लॉज के, पंजों के मूवमेंट हो रहे हैं, और जब उसने नीचे देखा उसके बाद से ही सारे मोमेंट शुरू हो गए थे कन्फ्यूज़न वाले and things got increasingly confused. एक के बाद एक चीज़ें अचानक से होते चली गई। क्या क्या हुआ चलिए हम देखते हैं। ओके, नेक्स्ट देखिए, जब लैरी को पता चलता है कि उसके हाथ पर कुछ चल रहा है तो वो इतनी ज़ोर चिल्लाता है, इतनी ज़ोर वो डरने की आवाज़ निकालता है और इस आवाज़ से लोग ग्रेट्जिया के हाथों से वो प्लेट गिर जाती है और इसी आवाज़ के चलते रॉगर जो कि एक डॉग है वो भी नीचे से निकल कर आ जाता है और बहुत ज़ोर भौंकने लगता है, बहुत ज़ोर चिल्लाता है। यहाँ पर ये आप इमेज देखो तब आपको समझ में आएगा। ये जो मार्गो है ये लैरी की फ्रेंड है एंड इसके ऊपर ये जो छोटे-छोटे, अ, जो बेबीज़ है ये ऐसे लगते हैं जैसे कि कुछ कागज़ के कुछ टुकड़े इस पे लगाए हुए हैं। तो ये जो कागज़ के छोटे-छोटे कलर्ड पेपर होते हैं उन्हें हम कन्फेटी बोलते हैं। तो इसी चीज़ को डिस्क्राइब किया गया है कि इसने जो हाथ झटका, हाथ झटकने के बाद जो मदर स्कॉर्पियन थी वो तो टेबल के पास पहुंच गई और जो छोटे-छोटे बच्चे थे वो इसके स्कर्ट पर ऐसे चिपक गए। Thoroughly enraged at this, uh, treatment, the creature sped towards Lisli, her sting quivering with emotion. Lisli leapt to his feet, overturning his chair and flicked out desperately with his napkin, sending the scorpion rolling across the clothes towards Margot, who promptly left out a scream that any railway engine, uh, would have been proud to produce. After that Larry ने ये जो अपना हाथ झटका था तो ये जो ट्रीटमेंट मिला छोटे छोटे क्रिएचर्स को, इससे जितने भी क्रिएचर्स थे ये सब, अ, लीजली के आसपास क्लोथ्स पर चारों तरफ बिखर गए। And her sting quivering with emotion. और अगर स्कॉर्पियन की बात करें, मदर स्कॉर्पियन की, तो उसके जो डंक थे, अ, क्विवरिंग मीन्स होता है, अ, शेक होना, तो वो थोड़ा इमोशन के साथ शेक होने लगे बिकॉज स्कॉर्पियन के लिए भी सब कुछ एकदम अजीब हो रहा था। एंड इसी के साथ लीजली अपने पैरों को झटकने लगी, बहुत ज़ोर से चिल्लाने लगी और उससे वो चेयर भी ओवरटर्न हो गया। एंड उसके हाथ में जो नैपकिन था उसे भी उसने, अ, जर्क, जर्क करके एकदम, अ, मतलब डर के मारे फेंक दिया।
एंड इससे जितने भी स्कॉर्पियंस थे rolling across the cloth towards Margot, वो मार्गो के जो क्लोथ्स थे, जो कपड़े थे, उनके चारों तरफ फैलने लगे। हु प्रॉम्प्टली लेट आउट, और इससे मार्गो जब देखी कि ये सब सबके सब मेरे तरफ आ रहे हैं तो वो इतनी जोर चिल्लाई जो कि एक इंजन भी उतना जोर आवाज़ प्रोड्यूस नहीं कर सकता है। Mother completely bewildered by this sudden and rapid change from peace to chaos put on her glasses and peered down the table to see what was causing the pandemonium. Okay, तो मदर जिसको कुछ भी चीज़ के बारे में पता नहीं था, बिकॉज अभी दो मिनट पहले टेबल पर पूरी तरीके से शांति थी और अचानक से अब केओस हो गया, तो वो अपने ग्लासेस पहनी, ग्लासेस मीन्स उसने अपना चश्मा पहना, and peer down, peer down means झांकना, तो वो झांकने लगी, देखने लगी टेबल के नीचे कि क्या है जो कि इतना पेंडेमोनियम क्रिएट कर रहा है। What is pandemonium? Pandemonium means extreme chaos, बहुत ज़्यादा uh, हलचल, बहुत ज़्यादा साउंड क्रिएट हो रहा है। तो देखो मदर झुकी हुई है देखने के लिए कि आखिर हो क्या रहा है, टेबल के नीचे झुकी हुई है। And at the same moment Margot in a vain attempt to stop the scorpion's advance hurled a glass of water at it. तो मार्गो चाहती थी कि ये जो जितने भी क्रिएचर्स है ये आगे ना बढ़े, इनको रोकने के लिए मार्गो एक वेन अटेम्प्ट करती है। वेन मीन्स मतलब वो जो कोशिश करती है वो बेकार ही जाता है। तो वो एक ग्लास वाटर लेती है और लेकर फेंक देती है, स्कॉर्पियंस के पास फेंकती है, बट एक्चुअली मदर भी तो वहाँ झुकी हुई है। The shower missed the animal completely, तो वो जो फेंकती है पानी वो एनिमल्स तो कंप्लीटली मिस कर जाता है। इट मीन्स वो जो पानी है वो एनिमल्स के ऊपर नहीं गिरता है, उन क्रिएचर के ऊपर नहीं गिरता है। But successfully drenched mother who not being able to stand cold water promptly lost her breath and sat gasping at the end of the table. तो ओके देखिए जब उसने पानी फेंका मार्गो ने तो एनिमल्स को तो वो पानी गिरा नहीं उनके ऊपर, लेकिन मदर पूरी तरीके से भीग चुकी थी। ड्रेंच्ड मीन्स वेट, पूरी तरीके से भीग चुकी थी एंड अब वो उस कोल्ड वाटर को बियर नहीं कर पा रही थी। हमने पहले भी स्टोरी में पढ़ा है दैट आग जला के रखें, घर पे आग क्यों जलाते हैं साइड में कॉर्नर में, बिकॉज बहुत ज़्यादा ठंड का एटमॉस्फेयर होता है। तो, तो इस ठंड के मौसम में उसके ऊपर पानी गिरा था और वो उस पानी को टॉलरेट नहीं कर पा रही थी, वो सांस नहीं ले पा रही थी। And sat gasping, gasping means क्या होता है, जोर जोर सांस लेना, तो वो ठंड के मारे ऐसे जोर जोर से सांस ले रही थी। And at the end of the table unable even to protest, और कुछ बोल भी नहीं पा रही थी। Scorpion had now gone to ground under Leslie's plate while her babies swarmed wildly all over the table. Roger, mystified by the panic but determined to do his share, ran around and around the room barking hysterically.
तो देखिए जो मदर स्कॉर्पियन रहती है वो टेबल के अंदर चली जाती है और उसके जितने भी बेबीज़ रहते हैं swarmed wildly all over the table, वो पूरे टेबल पर चारों तरफ फैल जाते हैं। एंड रॉगर जो कि डॉग है मिस्टिफाइड, उसके लिए जो सिचुएशन है पूरा मिस्टिफाइड, उसको कुछ समझ ही में नहीं आ रहा है कि ये पैनिक क्यों क्रिएट हो रहा है, लेकिन वो भी डिटरमाइंड हो जाता है कि वो भी अपना कुछ कंट्रीब्यूशन करेगा एंड वो पूरे घर में घूम घूम कर घूम घूम कर ज़ोर ज़ोर से भौंकने लगता है। हिस्ट्रिकली मीन्स होता है इंसेन होकर, एकदम पागलों के जैसे वो भौंकता है, चिल्लाता है। It's that silly boy again bellowed Larry. तो बिलॉड मीन्स क्या होता है, बहुत ज़ोर चिल्लाना। तो ऐसा लगता है जैसे जो नरेटर है उसकी ये हैबिट है, वो घर में कुछ ना कुछ अलग अलग चीज़ें लेके आता है, कुछ अलग इंसेक्ट्स लेके आता है, जिसकी वजह से उनके फैमिली को ऑलवेज सफ़र करना पड़ता है। तो ये समझ चुके हैं कि ये इसी सिली बॉय का काम है। लैरी ने ऐसा चिल्लाते हुए कहा, look out look out they are coming screamed Margot. इतने में ही मार्गो चिल्लाकर बोलती है कि देखो देखो वो आ रहे हैं, टाइनी क्रिएचर्स के लिए बोलती है। तो आज हम इस चैप्टर को यहीं तक रखते हैं and after that we will continue the part 2 in the next video. If you like this video then please like, share and subscribe my channel.